हेई, वेलकाम बेक टो आर चैनल, इन टोडेश वीडियो आई विल टेल यू, हाउ टी एनेबेल नोटिफिकेशन लाइट, इस डिबाइस में फॉन क्यामेर के आसपास कालरफुल नोटिफिकेशन लाइट सो कैसे करें, जब कोई अप्लिकेशन से या मैसेज नोटिफिकेशन आएगा, इस तरह का खुबसुरत कालरफुल लाइट देखने को मिलेगा, नोटिफिकेशन लाइट सेट कारने का कुछ इंपोरेंस सेटिंग्स बाता हूंगा, इसलिए वीडियो को सुदू से लेकर आन तक देखना, नोटिफिकेशन लाइट एक्टिवेट कारने के लिए प्लेस्टोर में जाके एक एप्लिकेशन डाउनलोड कारना पाड़ेगा, इसका डाउनलोड लिंक वीडियो के डिस्क्रिशन में भी दिया गया है, एप्लिकेशन डाउनलोड हो चुका है, इस एप्लिकेशन को ठीक से बैक्राउन में काम कराने के लिए एक पार्मिसन अला कर दीजिए दोस्तों अब इस एप्लिकेशन को ओपेन करना है लाइट आप यूर फोन यहां नेक्स्ट दबाएंगे एप सेट आप करने से पहले कुछ-कुछ पर्मिशन एलोग करना होगा सिलेक्ट एप्स अब जिन एप्स का नोटिफिकेशन लाइट यहां देखना चाते हैं उनसों भी एप्लिकेशन को टन ओन कर दीजिए हमने फेस्बूक, इंस्टाग्राम, मैसेज, फोन कॉल और वार्चाप का पर्मिशन एक्टिबेट कर दिया इसके बाद नोटिफिकेशन एक्सेस एलाउ कर दीजिए, ड्रो और स्किन पर्मिशन एलाउ करना है, इस एप्लिकेशन के साथ कोई इंटरनेट का एक्टिबिटी नहीं होता है, इसलिए आपका पर्सोन लेटा सेफ रहेगा, दोस्तों इन से भी पर्मिशन एलाउ करने के बाद होमपेज में चले जाए एउडि नोटिपाई एपके होमपेज पर कुछ इस तरह के इंटरफेस देखने को मिलेगा, अब नोटिफिकेशन लाइट को कास्टोमाइज करेंगे, फास्ट नोटिफिकेशन टैब ओपेन कीजिए, यहां से किसी एपका नोटिफिकेशन लाइट ओन या ओफ कर सकते हैं इसके बाद बैटरी में याके फोन चार्जिंग लाइट, लोग बैटरी लाइट सेट कर सकते हैं, लेकिन इसके लिए प्रीमियम भर्षन पर्चेस करना पड़ेगा फोन आनलोग, जब फोन आनलोग रहेगा बैटरी सेट करने के लिए नोटिफिकेशन लाइट ओफ राख सकते हैं सेकेंड, नोटिफिकेशन लाइट टैब ओपन कीजिए स्टाइल, नोटिविकेशन लाइट आपको कैमेरा के आसपस साहिए या फूल स्कीन में चाहिए मैं आपको साइस्ट करूँगा कैमेरा एस से ड्राखिये एफेक्ट, यहां कहीं सार एफेक्ट देखने को मिलेगा लेकिन इन में से के बल तीन एफेक्ट फ्री में यूज़ कर सकते डाइमेंज सान, यहां कैमेरा होल के इसब से नोटिविकेशन लाइट एड़जेस्ट करना होगा इसका थीगनेस थोड़ा बढ़ा हिए रिसाइज वैलू माइनस 44 पासेन इसके बाद X पोजिशन 0 और Y पोजिशन 70 कीजिए रिंग लाइट कैमेरा के असबस सेट हो गया है यहां X और Y वैलू चेंज करके नोटिविकेशन लाइट एड़जेस्मेंट कर सकते हैं डिस्प्ले टाइम एक नोटिविकेशन आने के बाद नोटिविकेशन लाइट कितने टाइम तक जलेगा यहां मैक्सिमाम 5 मेनि तक फ्री में रख सकते हैं इसके बाद 4th सेटिंस टैब ओपन कीजिए सेटिंस के अंदर हाइड औन कॉल एलाउ करना है फिफ्थ कालर टैब ओपन कीजिए यहां से नोटिविकेशन कालर चेंज कर सकते हैं डिफोल्ट कालर पे टैब करके अपना फिवाइट कालर चूज कीजिए दोस्तो इसका प्राइम पीचर्स में और भी कहीं से रे कास्टमेशन किया जा सकते हैं जैसे कि अलग-अलग एप्लिकेशन के लिए डिफरेंट टाइब आप कालर सेट करना एटसेटर फिलाल नोटिविकेशन लाइट सेट आप हो चुका हैं दोस्तो इसके बाद जब भी अमारे फोन के स्कीन आफ होगा और नोटिविकेशन आएगा तो इस तरह के कालरफूर रिंग लाइट कैमेरा के चारे तरफ घूमते रहेगा स्क्रीन आणलोग करके नोटिविकेशन डिमूप करते ही ये लाइट आफ हो जाएगा तो दोस्तो उम्मिद करता हूँ कि ए वीडियो आपके लिए बहुत हेल्फुल था तो मुरे वीडियो देखने के लिए आपको बहुत बहुत सुक्रीया